हेलो फ्रेंड्स, गुट आफ्टरनोन, मैं निरज्जोसी, एक बार आपका पुनहा स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर, आजकल हमारे पहाड़ो में बाग का अतंक बना हुआ है, बीच में मैंने आपको अपनी वीडियों बताया था, हमारी नियरेश्ट ग्राम सभा मे एक महिला को बाग ने मार दिया, और कल फिर से एक लड़की को, बारा साल की लड़की को बाग ने अपना निवाला बनाया, तो रोज ऐसी खबरे सुनने के बाद मन काफी ब्यथित हो जाता है, और आप देख सकते हैं हमारे गाउं की मुख्य सड़क है, और चार ओर आपको जंगली सुना, यह सारे खतरनाक जानवर हैं, लेकिन हमत और संगर्ज करना फेसा छोड़ना नहीं चिए, हमें हमेसा अपने आपको ऐसे दयार करना चीए, जैसे हम अपने आपको अपने इसे परिस्टितिट्यों निपटने के लिए दयार करना चीए, जो लोग सोचते हैं पहाडों में जीना बहुत आसान है, वो बिल्कुल गलत सोचते हैं, क्योंकि ना तो पहाडों में कोई रोजगार होता है, यदि आप government employees हैं, तो ठीक है, otherwise पहाडों में जीना बहुत रिस्क है, क्योंकि खेती होती है, नी, आप देख सकते हैं, ऐसे सुखे पहाड हैं, ऐसे ज सभी ने पसुपालन और खेती करना छोड़ दिया है, सभी के खेत बंजर पड़ गे हैं, धीरे-धीरे लोग गाउं से पलायन कर रहे हैं, पलायन भी एक बहुत गंभीर समझ्या बनते जा रहे हैं, क्योंकि रोजगार की खोज में कहीं ना कहीं एक पड़े लिखे युवक चल रहा है, और इन गड़ों को पार करते हुए, इन मोटे कंकड़ पत्थरों को पार करते हुए, उसका जीवन कितना मजबूत हो जाता है, उसके जीवन में कितनी गंभीर कठिनाईयां क्यों ना आ जाए, वो कभी हार नहीं मानता, इसलिए बोला जाता ना, एक पहाड़ी हमेशा हर किसी कठिनाईयी से निपटने के लिए हमेशा तयान रहता है, मैं हमेशा इन मुद्दों पर इसलिए बात करता हूँ, ताकि आप लोग समझ सकें कि पहाड़ों पर जीना कितना कठिन है, क्योंकि मैं भुगोल का छात्र हूँ, और हमेशा मैं नेचर को समझदे की लेकिन ये जो आपदाएं हैं, आपने कभी सोचा है, इतने सुन्दर पहाड और परकरती को तो मा बोला जाता है, वो क्यों विबस हो जाती है, इतना मनुष्य को कष्ट देने के लिए, मैं बात कर रहा हूँ आपदाओं की, आपदाएं इसलिए आती हैं, उसके जिम्मेद होता है, यह हम कभी नहीं सोचते, पेड़ों को काटने से जलसरोत सुख जाते हैं, और आप सोच सकते हैं, अगर जलसरोत सुख जाएंगे, तो मानल जीवन क्या संभव रह पाएगा, तो आप सबी हमेशा कोशिस कीजिए, अपने आसपास नेचर को कंजर्ब करने की, पेड से कनेक्ट हो, तो दोस्तों, मैं आज अपनी वीडियो नहीं पर समयाप्त करता हूँ, तब तक के लिए सबी को मेरा प्रणाम, आप मेरे वीडियो को यदि देखते हैं पूरी, तो वीडियो को प्लीज लाइक, और वीडियो में कमेंट करना ना भूलें, थैंक्यू सो मच, प्रणी करन अपर्णा ओए प्राफंट में अपिते हैं एक्षा करっひ MARTIN